शिक्षा के बारे में कुछ विचार सुनाऊंगा हम सब लोग जानते हैं कि हमारे जीवन में शिक्षा का महत्वा शुरू से रहा है इसलिए सुमाम विवे का नंजी ने लिखा है हमें ऐसी शिक्षा चाहिए जिससे चरित्र का निर्मार हो मन की शक्ती बड़े बुद्धी का विकास हो और मनुष्य अपने पेरो पर खड़ा हो सगी दोस्तों शिक्षा के बगर मनुष्य एक पशु समान है हमाने देश में शिक्षा प्रात करने के लिए बहुत साथ स्कूल और कॉलेच है और सरकार की तरफ से उच शिक्षा के लिए अलग-अलग यूनिवर्स्टी का भी नेमान किया गया है लेकिन आज कल चन लोगों ने शिक्षा को वैपार बना रखा है और आम आदमे शिक्षा से वंचित हो रहा है आज हमारे देश के महान लोगों ने बहुत तरह की हासिल की है उन्होंने अपने देश का नाम रोशन किया है अगर इसमें कई मेत्वा पुरन कारण है तो वो है उनको दी जाने वाली उच्चित सिक्षा जैसे हमारे पूर्व राष्ट्य पती श्री अब्दुल कलाम जी जो गरीब गर से थे लेकिन उन्होंने पढ़ाई की और पढ़ाई के मेत्वा को समत्ते हुए अपना पूरा ध्यामन अपनी पढ़ाई पर दिया और उनके लगातर किये गए प्रेयस से उन्होंने बहुत सारे आविश्कार किये अगर यह सब वो कर पाई तो इसमें सबसे बड़ा योगतान शिक्षा का है शिक्षा के बगए इंसान कुछ भी खास नहीं कर पाता शिक्षा जिन्गी के हरे एक शेत्रम में तो बुनन है कुछ लोग ऐसा सोते हैं कि मुझे अच्छे शिक्षा प्राप्त नहीं करने क्योंकि मुझे कोई नोकरी थोड़ी न करने है लेकिन ये सोच बिल्कुल गलत है क्योंकि शिक्षा का मतलब यह नहीं कि शिक्षा प्राप्त करके अच्छे नोकरी करे बल्कि शिक्षा का उदेश आपको गनान पदाई करना है जिससे आप किसी भी सेत्र में उन्नाती कर सके इसलिए दोस्तों जब तक शिक्षा का मतलब नोकरी पाना होगा तब तक समाज में नोकरी पैदाओंगे मालिक नहीं हमारे जीवन में शिक्षिक होना बहुत ज़रूरी है इससे हमारा देश आगे बड़ेगा समाज आगे बड़ेगा इसलिए दोस्तों पड़ेगा इंडिया तभी बड़ेगा इंडिया धन्यवाद